हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज मैं आपको परावर्तन के नियम बताने वाला हूँ। क्या नहीं बताने वाला हूँ? परावर्तन के नियम, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, इसके ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है साइंस में क्लास टेंथ का चैप्टर है, इसका नाम है समतल पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन। ठीक है, इसके पहले मैं बता चुका हूँ कि प्रकाश का परावर्तन कैसे होता है, इसके बारे में आप लोग जान चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा प्रकाश का मतलब परावर्तन के प्रकार बताऊंगा। क्या बताऊंगा? परावर्तन के प्रकार। अच्छा, परावर्तन मतलब क्या होता है? मैंने आपको बताया है कि कोई अगर मिरर है, पीछे पॉलिश की गई है, इसे हम लोग परावर्तन पृष्ठ भी बोलते हैं। अगर यहाँ पे कोई लाइट आ रही है, ठीक है, तो आने के बाद जो अपनी दिशा में क्या होती हैं, लौट जाती हैं। जो ये लौट जाती है ना, इसी लौटने की जो घटना, ये जो आने के बाद जो गई है ना, इसी घटना क्या बोलते हैं? परावर्तन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परावर्तन। अच्छा, ये जो परावर्तन होता है ये कितने प्रकार का होता है? ये परावर्तन हमारा दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का। कौन कौन से होते हैं देख लेते हैं हम लोग। ठीक है, इतना समझ में आ गया ना कि परावर्तन क्या होता है। देखिए, परावर्तन कितने प्रकार के होते हैं? परावर्तन दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, परावर्तन कितने प्रकार के होते हैं? परावर्तन दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? परावर्तन में पहला जो होता है ना, उसका नाम है नियमित परावर्तन। क्या नाम है? नियमित परावर्तन। इसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? रेगुलर रिफ्लेक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पूरी मीनिंग लिखे जाता हूँ। पहला होता है हमारा नियमित परावर्तन, इसे इंग्लिश बोलते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। अच्छा, नियमित परावर्तन क्या होता है? नियमित परावर्तन का मतलब होता है, देखिए आपसे समझ में आ रहा है कि नियम यानी कोई नियम के अनुसार जो परावर्तन होता है उसे हम लोग नियमित परावर्तन कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारा समतल पृष्ठ है, क्या है हमारा समतल पृष्ठ है, ये मतलब कोई दर्पण है, ठीक है, पीछे क्या है, पॉलिश की गई है, क्या है ये पॉलिश, यानी कि इसमें पेंट किया गया ये परावर्तन पृष्ठ है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? इसे हम लोग बोलते हैं परावर्तन पृष्ठ।
ठीक है, अब यहाँ से क्या होगा, यहाँ से मान लीजिए ये रे आई, अच्छा ये जो रे है, ये जो मतलब आ रही है किरणें, ये दोनों समांतर है। क्या है, समांतर। ये अगर यहाँ के बीच की दूरी क्या है, पाँच मीटर है, तो यहाँ के बीच की दूरी पाँच मीटर, यहाँ के बीच की दूरी सब क्या होगा, समान होगा। ठीक है, परावर्तन तो मतलब समांतर जानते हैं। अब यहाँ आने के बाद क्या होगा, ये अपनी दिशा में वापस लौटेंगे। थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, ऐसे क्या होंगी, परावर्तन। अच्छा समांतर आएंगे समांतर जाएंगी, ये आने की जो दिशा होगी, वो मतलब जो आएंगी उसका जो जैसे आ रही है दो मीटर सेकंड पे, तो ये जाएंगी भी दो मीटर की सेकंड पे। ठीक है, इनकी गति जो होगी समान होगी। अब जहाँ पे लड़ती है, इसे हमने तो बताया था कि ये क्या होता है, जहाँ पे आता है वो आपतन बिंदु बोलते हैं। अच्छा, नियमित परावर्तन मतलब यही होता है कि एक नियम के अनुसार आएँ और उसी नियम का पालन करते हुए वो वापस अपनी दिशा में वापस लौट जाएं, उसी को बोलते हैं नियमित परावर्तन। यानी कि नियमित की नियम के द्वारा आएँ, सम, समांतर आए और समांतर चली जाएँ। ठीक है, नियम के अनुसार है ना, यहाँ पे जैसे आई हैं वैसे ही चली गई हैं। ठीक है, अब इसको ये तो समझ में आ गया ना। दूसरा क्या होता है, दूसरा जिसे कहते हैं हम लोग, अच्छा ये तो जानते हैं ना, इसे हम लोग परावर्तन, इसे हम लोग आपतित किरण और इसे हम लोग परावर्तित किरण कहते हैं। ये तो मैंने आपको बताया है। दूसरा जो होता है हमारा, उसका नाम है अनियमित परावर्तन, या फिर उसे कह सकते हैं हम लोग विसरित परावर्तन कह सकते हैं। क्या बोलते हैं, अनियमित या विसरित परावर्तन, अनियमित या विसरित परावर्तन। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं इरेगुलर और डिफ्यूज्ड, डिफ्यूज्ड Reflection. क्या बोलते हैं, इरेगुलर और डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन। इरेगुलर मतलब होता है अनियमित, डिफ्यूज मतलब क्या होता है विसरित। ठीक है, अब यहाँ पे नियम से पता चला अनियमित मतलब जो नियम का पालन नहीं करती, जैसे आई वैसे नहीं जाकर कि अलग टाइप से आती। अगर समांतर देखो, अगर पृष्ठ समांतर रहेगा तो वहाँ पे जैसी किरणें आएंगी वैसी चली जाएंगी, तो वो नियम का पालन कर रही है। लेकिन विसरित परावर्तन में क्या होता है कि जब कोई भी समतल पृष्ठ है, यानी कि कोई दर्पण है, परावर्तन पृष्ठ है, अब परावर्तन पृष्ठ पे आपतित किरण जो हो ना, जैसे आपतित किरण है ये, ये परावर्तन पृष्ठ समतल ना होकर के खुरदरा हो, क्या हो, खुरदरा हो थोड़ा सा। जब खुरदरे पर सम आए अनियमित किरणें जो मतलब जो खुरदरे पर प्रकाश का परावर्तन पड़ता है तो वो अपने दिशा में जाकर कि कोई इधर कोई इधर तो कोई इधर ऐसी जाती हैं। ठीक है, आने वाली किरण मतलब आपतित किरण जब परिवर्तन होती है ना तो परिवर्तन के पश्चात अलग अलग दिशाओं में चली जाती हैं, क्योंकि ये क्या है, खुरदरा हुआ हमने लिया है। अगर समतल लेते तो क्या होता कि जैसे आई वैसे चली जाती, लेकिन खुरदरा होने की वजह से क्या हुआ कि देखो इधर जा रही है, इधर विस्तृत मतलब क्या होता है, फैलाव। अब देखिए फैला ना इधर उधर, तो इसे बोलते हैं हम लोग अनियमित परावर्तन। ठीक है, क्या बोलते हैं, अनियमित परावर्तन या फिर विस्तृत परावर्तन बोलते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अच्छा, इसका हम अपने दैनिक जीवन में प्रयोग क्या कर सकते हैं, जो उदाहरण के तौर पर देते हैं कि अपने दैनिक जीवन में हम लोग क्या क्या प्रयोग कर सकते हैं इसका। तो जैसे आप लोग खिड़कियाँ होती हैं आपके घरों में, अब वो खिड़कियाँ होती हैं, खिड़कियाँ खुरदरी टाइप की होती हैं, होती हैं खिड़की खुरदरी टाइप की। वो खिड़कियाँ खुरदरी टाइप की इसलिए होती हैं क्योंकि उस पर जब प्रकाश पड़े, जैसे खिड़की है तो उस पर जब प्रकाश पड़े ना तो उससे विचलित होकर हमारी आँखों में चकाचौंध न करे, इसलिए खिड़कियाँ खुदरी हमेशा होती हैं, खुदरी टाइप की होती हैं। और दूसरा एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं, मान लीजिए जैसे पेपर पढ़ते हैं आप लोग, अब पेपर हमेशा ख़राब कागज़ से बनाया जाता है। क्यों बनाया जाए? क्योंकि उसका परिवर्तन ज़्यादा ना हो, हमें छोटे छोटे अक्षर भी आसानी से दिख जाएं, इसलिए हम लोग पेपर का इस्तेमाल जो पेपर छपता है उसे थोड़ा सा गंदे पेपर या खुदरे पेपर पे करते हैं। ठीक है, ये तो समझ में आ गया ना। अब इसका अगली हेडिंग देखते हैं। अगली हेडिंग क्या है हमारी, परावर्तन के नियम। क्या है, थोड़ा इरेज कर देते हैं। अगली हेडिंग परावर्तन के नियम। ये तो समझ में आ गया ना कि परावर्तन कितने प्रकार के होते हैं, नियमित और अनियमित। अच्छा, परावर्तन के नियम क्या है? परावर्तन के नियम, इसको इंग्लिश क्या बोलेंगे, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। परावर्तन के नियम कितने प्रकार के होते हैं? परावर्तन के नियम जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। क्या कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पहला नंबर जो होता है वो क्या होता है? पहला नंबर जो होता है कि हमारा जो आपतन कोण कॉमा परावर्तन, सॉरी यहाँ पे आपतन कॉमा परावर्तन किरण तथा आपतन बिंदु, आपतन, यहाँ पे किरण भी लिख देते हैं, आपतन किरण, परावर्तन किरण तथा आपतन बिंदु तीनों एक ही तल पर होते हैं, तीनों एक ही तल पर होते हैं। ठीक है, आपतन कोण, परावर्तन कोण तथा आपतन बिंदु क्या होते हैं, तीनों एक ही बिंदु पर होते हैं। ठीक है, ये आपतन आपको नियम समझ में आ रहा है, ये नियम लिखा, ठीक है। ठीक है, अब इसे थोड़ा सॉरी ये माँ है, ठीक है। अब आपतन, आपतन किरण, परावर्तन किरण तथा आपतन बिंदु तीनों एक ही तल पर होते हैं। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ ये है कि जब दर्पण पर परावर्तन होता है ना, तो ये हो गई हमारी आपतित किरण, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं इंसिडेंट रे, इसे बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। ये क्या होता है हमारा अभिलंब, मैंने बताया था ये क्या होता है अभिलंब, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं नॉर्मल। ठीक है, नॉर्मल। तो ये क्या कह रहा है कि आपतन किरण, ये आपतन, इसे क्या बोलते हैं आपतन किरण। तो आपतन किरण और ये क्या है परावर्तन किरण, क्या है ये है हमारी परावर्तन किरण। तो आपतन किरण, परावर्तन किरण तथा आपतन बिंदु, तो ये जो होता है इसे बोलते हैं हम लोग आपतन बिंदु। क्या है आपतन बिंदु, तीनों एक ही तल पर, देखिए ये तीनों एक ही तल पर है ना, आने वाली किरण और जाने वाली किरण, यानी आपतित किरण और परावर्तित किरण और आपतन बिंदु, तीनों क्या है एक ही जगह पर है। इसका अर्थ ये है, ठीक है, ये हमारा क्या है पहला रूल है, ये हमारा पहला नियम है। ये तो समझ में आएगा ना कि जो हमारा आपतित किरण होती है, परावर्तित किरण होता है, आपतन बिंदु जो होता है, वो तीनों एक ही तल पर मौजूद होते हैं। ठीक है, सेकेंड नियम क्या कहता है, सेकेंड नियम जो कहता है, अच्छा सेकेंड नियम क्या कहता है, सेकेंड नियम ये कहता है कि आपतन कोण यानी कि आपतित किरण, और जैसे ये है तो ये इसे क्या कहते हैं, इसे आपतित किरण कहते हैं यानी इंसिडेंट रे, इसे रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं यानी आर से डिनोट करते हैं। ये हो गया हमारे जो लंब अभिलंब, इसे एन से डिनोट करते हैं। तो कह रहा है कि दूसरा जो हमारा रूल है ना, दूसरा नियम ये कहता है कि जो आपतित कोण मतलब आपतित किरण और अभिलंब के बीच का बना कोण, ठीक है, इसे मान लेते हैं हम, ये क्या होता है, ये हम बताया था ना, ये होता है हमारा आई, इंसिडेंट एंगल। और जो अभिलंब और परावर्तित कोण, परावर्तित किरण के बीच का जो कोण होता है ना, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, आर डिनोट करते हैं, यानी रिफ्लेक्ट एंगल। तो जो आई और आर होता है ना, वो दोनों बराबर होता है। क्या होता है, एंगल आई और एंगल आर क्या होता है, बराबर होता है सदैव। क्यों बराबर होता है, क्योंकि जब हम इसको अभिलंब बीच में डाल देते हैं तो इन दोनों क्या होता है, बराबर भागों में बांट देता है, इसलिए ये दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। दूसरा नियम हमें यही कहता है, ठीक है। इस पर जैसे हम सवाल करा कराएं, जैसे सवाल करेंगे इस पर। अच्छा ये देख लीजिए, जो जैसे ये है, तो यहाँ पे अगर अभिलंब डाला गया तो ये कितने का होगा, 90 डिग्री होगा ना, ये याद रखिएगा, इतना तो आप जानते ही होंगे। अब जैसे क्वेश्चन दे दिया जाए कि ये मान लीजिए कोई दिया गया है, ये है, ये है, आपतित किरण, परावर्तन किरण, अभिलंब, ठीक है। यहाँ पे थीटा जो है ना 45 से दे दिया जाए, कह दिया जाए कि angle I is equal to forty five. अब एंगल आई तो ये है, 45 डिग्री दिया हुआ है, फिर पूछ ले कि एंगल आर बराबर निकालिए, यानी कि एंगल आर क्या है, ये एंगल आर होगा हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल। तो कह रहा है एंगल आई बराबर 45 डिग्री है तो एंगल आर बराबर निकालिए। तो हमने क्या बताया था कि एंगल आई बराबर क्या होता है, एंगल आर. एंगल आई हमें कितना दिया है, एंगल आई हमें 45 दिया है, एंगल आर कितना हो जाएगा, ये भी हमारा 45 हो जाएगा, ठीक है। यहीं पे अगर क्वेश्चन कह दिया जाए कि आपतित किरण और परावर्तन पृष्ठ, इसे बोलते हैं परावर्तन पृष्ठ, ठीक है, बता रहा था, इसे बोलते हैं परावर्तन पृष्ठ। तो आपतित किरण और परावर्तन पृष्ठ के बीच का कोण कितना होगा, के बीच का कोण कितना होगा, ये पूछ लिया जाए। अच्छा ये तो निकाल लेंगे आप, क्योंकि आप जानते हैं कि ये 45, ये 45 सिंपल है। अच्छा ये पूछ ले कि 45 डिग्री अगर ये है तो ये वाला, या फिर मान लीजिए न पूछे, कह दिया जाए ये 45 डिग्री इसे निकालिए, सिर्फ इतना दिया कि ये 45 डिग्री इसे निकालिए, तो कैसे निकालेंगे? तो हम लोग जानते हैं ना कि ये 45 ये 45 होगा, ये तो हमें पता है किससे, एंगल आई एंगल आर बराबर से। अब 45 ये 45, तो ये भी बात आप लोग जानते हैं कि इसके इसके बीच के जो कोण बनता है ये अभिलंब है, ये समतल पृष्ठ है, तो ये कितने बनता है, ये 90 डिग्री बनता है कि नहीं, 90 डिग्री बनता है। अब 90 डिग्री में अगर हम 45 डिग्री बता देंगे तो ये एंगल आ जाएगा, यानी मान लेते हैं अगर इसे हम ए, इसे बी, इसे सी, ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे देख लेते हैं, मान लीजिए अगर हम इसे ए बी सी मान लेते हैं तो एंगल ए यहाँ से एंगल एन बी और M, N B M, angle एन बी एम कितना होगा? नब्बे डिग्री होगा, ठीक है। अब इसमें से दिया है क्या है? एंगल एन बी सी दिया है, एंगल एन बी सी कितना दिया है? पैंतालीस डिग्री दिया है। तो अगर हम निकालेंगे तो क्या करेंगे? एंगल बी में से एंगल बी यानी एंगल पूरे एंगल बी से एंगल एन बी सी घटा देंगे तो हमारी ये वाला निकल आएगा। अगर इसमें घटाएंगे कितना हो जाएगा? नब्बे माइनस पैंतालीस कितना हो जाएगा हमारा? पैंतालीस डिग्री, ठीक है। यानी इसका मान अगर पूछा है तो नब्बे में से इसको घटा देंगे तो ये हमारा मान निकल आएगा। ये सब आपको समझ में आ गया। तो मिलते हैं अगले वीडियो की तरफ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।